शाम के सात बज चुके थे। सब मजदूर अपने घर चले गए थे, सिवाय पायल के। पायल अभी तक वहीं पर बैठकर सिलाई का काम कर रही थी। तभी उसे एक औरत आवाज़ देती है, अरे पायल बेटी, सात बज चुके हैं, तुझे घर नहीं जाना क्या? सुबह से बिना कुछ खाए पिए तू सिलाई का काम कर रही है, अंधेरा भी होने को है, चल दोनों साथ में चलते हैं। अभी आती हूँ गीता मौसी, बस ये आखिरी कपड़ा ही बचा है। जल्दी कर बेटी, हमें अभी मालिक के पास जाकर आज की मजदूरी भी लेनी है। फिर पायल अपना काम पूरा करके गीता मौसी के साथ मालिक के पास आती है।
ये लो मौसी आपके पैसे और ये लो बेटी तुम्हारे पैसे।
धन्यवाद मालिक। मालिक, आपने मुझे गलती से हज़ार रुपये दे दिए, मेरी मजदूरी तो सिर्फ चार सौ रुपये ही है।
अरे रख ले बेटा, ये तेरे मेहनत के पैसे ही है, आज तूने ओवर टाइम काम किया है।
शुक्रिया मालिक। फिर वो दोनों रास्ते में सब्जी और दाल चावल खरीद लेते हैं और अपने अपने घर चले जाते हैं। राशन का सामान लेने के बाद भी मेरे पास अभी बहुत पैसे बचे हैं, मैं इसे बचा लूँगी, माँ जी के इलाज में काम आएंगे। पायल का परिवार बहुत ही गरीब था। उसकी माँ का एक्सीडेंट होने की वजह से वह हमेशा व्हीलचेयर पर ही रहती थी। उसकी ननद लोगों के घर में बर्तन मांजती थी और उसका पति जो दिन रात बस शराब के नशे में ही रहता था। घर में बस पायल और उसकी ननद ही कमाती थी। अरे भाभी, अच्छा हुआ आप आ गई। देखो ना, माँ को बहुत तेज़ बुखार है, हमें उन्हें अभी हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ेगा, लेकिन हमारे पास तो उतने पैसे भी नहीं है। तुम चिंता मत करो सुंदरी, मैंने आज ज़्यादा काम किया है तो मालिक ने मुझे बहुत पैसे दिए हैं। सब्जी लाने के बाद भी अभी छः सौ रुपये बचे हैं। चलो हम अभी माँ जी को लेकर चलते हैं। पायल की बातें सुनकर उसका पति विवेक नींद से उठता है।
कोई कहीं नहीं जाएगा, ये पैसे मुझे दे दो, आज तो मेरे पीने का अच्छा खासा बंदोबस्त हो जाएगा।
लेकिन माँ जी की हालत तो देखो, हॉस्पिटल में ही पैसे लग जाएंगे।
इतनी सी बात के लिए हॉस्पिटल कौन जाता है? सौ रुपये तुम रख लो और पाँच सौ मुझे दो और जाकर दवाई लेकर आओ।
इतना कहकर विवेक उसके हाथ से पैसे छीन लेता है और वो बाहर शराब पीने चला जाता है। फिर पायल अपनी सास के लिए दवाई लेकर आती है। ये लो माँ जी, दवाई खा लो, आपको ठीक लगेगा। मैं अभी खाना बनाती हूँ, फिर खाना खाकर आप सो जाना।
मेरे लिए कितना करती है तू बेटी, और एक मेरा नालायक बेटा है जो बस दिन रात शराब के नशे में ही रहता है। पता नहीं तू नहीं होती तो इस घर का क्या होता।
हाँ भाभी, आप ही की वजह से ये सब चल रहा है। जो जिम्मेदारियां भाई को उठानी चाहिए थी वो सब काम आप करती है। अरे इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, अगर मेरी खुद के माँ बाप होते तो मैं भी उनका ऐसे ही ख्याल रखती। आप लोगों की वजह से तो मुझे रहने को ये जगह मिली है, वही मेरे लिए काफ़ी है।
ये तो तेरा बड़प्पन है बेटी, वरना आज के ज़माने में कौन अपने सास की इतनी सेवा करता है। तू तो सुंदरी का भी कितना ख्याल रखती है बेटी।
इतने में वहाँ विवेक शराब पीकर आता है।
यार वो तो वोट का काम मेरा रोज का, ना मुझको कोई रोके ना किसी ने रोका।
शराब के नशे में विवेक जमीन पर गिर जाता है। उसकी ये हालत देखकर पायल बहुत घबरा जाती है। फिर सुंदरी और पायल उसे उठाकर बिस्तर पर लिटा देती है और अपने पति पर शर्मिंदा होकर पायल रोने लगती है। रो मत बेटी, मैं तेरा दुख समझ सकती हूँ, लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकती बेटी। इसका तो ये रोज का है, लेकिन पायल मुझे सुंदरी की चिंता है। अभी इसकी शादी की उम्र है। मेरी हालत भी ऐसी नहीं कि मैं बाहर जाकर लड़के ढूंढूं। तू ही इसके लिए कोई अच्छा लड़का देख ले बेटी, तू ही मेरी आखिरी उम्मीद है।
आप चिंता मत करो माँ जी, मैं देखूंगी सुंदरी के लिए रिश्ता। फिर अगले दिन सुबह पायल अपने आसपास के लोगों को बता देती है कि उनके नज़र में सुंदरी के लिए कोई अच्छा लड़का हो तो बता दे।
गीता मौसी, अब सुंदरी की शादी की उम्र हो गई है, उसके लिए कोई अच्छा लड़का हो तो बताना। लेकिन बेटी, सुंदरी तो कितनी काली दिखती है, उसे इतनी आसानी से लड़का नहीं मिलेगा। सब लड़कों को सुंदर लड़की की तलाश होती है, ऐसे में सुंदरी की शादी कैसे होगी? जरूर होगी गीता मौसी, क्योंकि ज़िंदगी गुजारने के लिए सिर्फ शक्ल काफ़ी नहीं होती, लड़की के गुण भी मायने रखते हैं। और हमारी सुंदरी का तो आपको पता ही है, वो बहुत ही सुशील है, घर का सब काम उसे आता है। अभी पैसों की कमी की वजह से मैं उसे पढ़ा नहीं पाई, लेकिन वो बहुत होशियार भी है।
ठीक है बेटी, अगर मेरे नज़र में कोई हो तो मैं तुझे बता दूंगी।
फिर वो दोनों अपना अपना काम करने लगती है। फिर अगले दिन, अरे पायल बेटी, मेरे पास सुंदरी के लिए बहुत ही अच्छा रिश्ता है। लड़के का परिवार थोड़ा गरीब है, लेकिन लड़का जॉब करता है, तो आज नहीं तो कल उसकी बरकत तो हो ही जाएगी बेटा। लड़के के माँ बाप ने अपने बेटे को बड़ी मेहनत से पढ़ाया है, उसके घर वाले भी बहुत भले लोग हैं। तुम कहो तो मैं बात चलाऊं? गीता मौसी की बातें सुनकर पायल बहुत खुश होती है। हाँ मौसी, आप उन्हें कल शाम को लेकर आना। यहाँ का काम होने के बाद दोनों परिवार भी मिल लेंगे। माँ जी की तबीयत भी अब ठीक है, उन्हें भी यह खबर सुनकर बहुत खुशी होगी।
ठीक है बेटी, मैं उन लोगों को खबर देती हूँ।
फिर अगले दिन लड़की के माता पिता और लड़का सुंदरी को देखने आता है। सब लोग बैठे हुए होते हैं कि सुंदरी मेहमानों के लिए चाय लेकर आती है। सुंदरी से बात करके सागर और उसके घर वालों को बहुत अच्छा लगता है कि उतने में वहाँ विवेक शराब पीकर आता है और वो मेहमानों से बदतमीजी करने लगता है।
अरे ये कौन है और ये मेरे घर में क्या कर रहे हैं?
सुनिए जी, आप प्लीज़ शांत हो जाइए।
ये लोग हमारी सुंदरी को देखने के लिए आए हैं, इनको हमारी सुंदरी बहुत पसंद आई है। इन्हें पसंद है तो क्या, मैं मेरी बहन की शादी ऐसे किसी भी फटीचर से नहीं करवाऊंगा। मैं मेरी सुंदरी के लिए अच्छा रिश्ता देखूंगा और आप लोग निकल जाइए मेरे घर से। फिर सागर और उसके परिवार वाले वहाँ से चले जाते हैं। रिश्ता होते होते रह गया इस बात का सुंदरी, उसकी माँ और पायल को बहुत दुख होता है, लेकिन विवेक तो नशे में ही होता है। इस बात पर पायल को बहुत गुस्सा आता है। बस बहुत हुआ, आज आपकी वजह से ये रिश्ता हाथ से चला गया। ऐसे लोगों की गरीबी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। वो सागर काम करके पैसे कमाता है, आपके जैसे नहीं जो बीवी के पैसों पर अय्याशी करता है। अरे आपने तो मुझे आज तक दो पल की खुशी भी नहीं दी। आज हम लोग इतना खुश थे कि सुंदरी की शादी एक अच्छे परिवार में होने वाली है, लेकिन आपने वो रिश्ता बनने से पहले ही तोड़ दिया। अब आपको इस घर में रहने का कोई अधिकार नहीं है। आज तक मैं इस घर की जिम्मेदारी उठाते आ रही हूँ, आगे से मैं ही उठाऊंगी। हमें आपकी कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे भी आपके आने से सभी लोगों को दुखी होता है। चले जाइए यहाँ से। इतना कहकर पायल अपने पति को धक्के मारकर घर से बाहर निकाल देती है। माँ जी मुझे माफ़ कीजिए, लेकिन मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था। आगे भी ऐसे ही चलता रहा तो कैसी होगी सुंदरी की शादी। बेटी तू माफ़ी मत मांग, मैं तो कहूँगी कि तूने आज बड़ी हिम्मत से काम लिया है। ये काम तो तुझे पहले ही करना चाहिए था। माँ जी आप चिंता मत कीजिए, मैं सुंदरी के लिए इससे भी अच्छा रिश्ता लेकर आऊँगी। और कुछ ही दिनों में पायल ने जैसा कहा था, सुंदरी के लिए एक बहुत ही अच्छा रिश्ता आता है। अरे आप लोग कौन हैं? जी हमें पता चला कि आप अपनी ननंद की शादी करवाना चाहती है। लेकिन आपका लड़का क्या करता है? इसका नाम शेखर है। ये हमारा फैमिली बिजनेस संभालता है। हमारी चार बड़ी कंपनीज है, हम दोनों ही मिलकर उसे संभालते हैं। आप तो बहुत ही बड़े लोग हैं, आपके सामने हम तो बहुत ही छोटे हैं। आपका शेखर भी दिखने में बहुत ही सुंदर है, आपको तो कोई भी लड़की मिल जाएगी रईस खानदान वाली। तो आप अपनी बेटे की शादी सुंदरी से क्यों करवाना चाहते हो? बेटी पैसा और शक्ल ही सब कुछ नहीं होता। हमने सुंदरी के बारे में बहुत सुना है, इसीलिए हम लोग ये रिश्ता लेकर आए हैं। लेकिन हमारी एक शर्त है, हमें दहेज में पाँच लाख रुपए चाहिए। क्या पाँच लाख? नहीं भाभी, मुझे ये शादी नहीं करनी। नहीं नहीं, आप इसकी बातें दिल पर मत लो, मैं पैसों का इंतज़ाम कर लूँगी। आप बस शादी का मुहूर्त निकाल के हमें बताइए। फिर दो महीने बाद का शादी का मुहूर्त निकालता है। पायल को अब कैसे भी करके पैसे कमाने थे। वो अब दिन रात मेहनत करके फैक्ट्री में काम करती थी। जैसे तैसे करके उसने पैसे कमा लिए, फिर भी थोड़े पैसे कम पड़ रहे थे। फिर वो अपने फैक्ट्री के मालिक से थोड़े पैसे उधार मांग लेती है और ठीक दो महीने बाद सुंदरी और शेखर की शादी हो जाती है। दोनों की शादी गांव में ही करवाते हैं। शादी में गिने चुने लोग ही थे।
अरे मालती, ये मेरे पोते की दूसरी शादी क्यों करवा रही है तू?
चुप कर बुढ़िया, ज्यादा मत बोल वरना कोई सुन लेगा।
तभी पायल वहाँ पर आती है। उसे देखकर शीला बहुत घबरा जाती है। क्या हुआ आंटी, आप कुछ टेंशन में लग रही हो, सब ठीक है ना?
हाँ सब ठीक है, बस मेरी सास पूछ रही थी कि दहेज का क्या हुआ, पैसे कब देने वाले हो तुम लोग?
सब तैयार है आंटी, इसीलिए आपको यहाँ बुलाने आई हूँ। पैसों का बैग अंदर कमरे में है, आप चलिए मेरे साथ, मैं आपको पैसे देती हूँ। फिर पायल शीला को पैसे देती है। शादी के बाद वो सभी लोग शहर आ जाते हैं। सभी लोग घर के अंदर आते ही तभी वहाँ पर रानी आती है। अरे आ गए आप लोग, मैं कब से आप लोगों का इंतज़ार कर रही थी। और कैसी रही आपकी नकली शादी? क्या नकली शादी? माँ जी ये क्या कह रही है और ये कौन है?
ये इस घर की बहू है, शेखर की पत्नी रानी।
क्या इनकी पहले से शादी हो चुकी है? लेकिन इनकी शादी तो मुझसे हुई है ना? अगर इनकी शादी पहले से ही हो चुकी थी तो आपने इनकी शादी मुझसे क्यों करवाई? चुप कर सुंदरी, मैं ये शादी को नहीं मानता। मेरी सिर्फ एक ही पत्नी है और वो रानी है। क्या सुंदरी? <laughs> अरे इतनी बदसूरत और काली लड़की का नाम सुंदरी कैसे कोई रख सकता है? तू इतनी बदसूरत होकर भी महलों के सपने देख कैसे सकती है? तुझे यहाँ बस घर के काम करने के लिए लाया है। आप लोगों को घर के काम करने के लिए नौकर मिल सकते थे, आप लोगों ने मेरी ज़िंदगी बर्बाद क्यों की?
अरे बेवकूफ़ लड़की, आजकल खर्चे काफ़ी बढ़ गए हैं और नौकरों पे इतना पैसा बर्बाद कौन करेगा,
जबकि हमें मुफ्त में नौकरानी मिल रही है।
अरे मुफ्त में कहा बहू, इसके घर वालों ने तो दहेज भी दिया है। ये तो सोने पे सुहागा है, फोकट की नौकरानी भी मिल गई और पैसे भी मिल गए।
उनकी बातें सुनकर सुंदरी को बहुत दुख होता है और वो रोने लगती है, क्योंकि उसकी भाभी ने बड़ी मेहनत से वो पैसे कमाए थे। अरे शेखर, ये मेरी सौतन तो रोने लग गई।
ए लड़की, ज़्यादा ड्रामा मत कर। तुझे क्या लगता है कि हम जैसे अमीर लोग तेरी जैसी काली और गरीब लड़की को हमारी घर की बहू बनाएंगे? तेरी जैसी लड़कियां तो सिर्फ नौकरानी बनने के लायक ही होती है। जा अच्छे से घर देख ले, कल से घर का सारा काम तुझे ही करना है।
चलो बेबी, मैं भी चलती हूँ, मुझे पार्लर जाना है। फिर बाकी के लोग भी वहाँ से अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। सुंदरी को रोता देखकर शेखर की दादी सुंदरी के पास आती है।
रो मत बेटी, मैं तेरा दुख समझ सकती हूँ। मुझे पता नहीं था कि ये लोग शेखर की दूसरी शादी करवाने वाले हैं, लेकिन तू चिंता मत कर बेटी, सब ठीक हो जाएगा।
फिर दादी सुंदरी को अपने कमरे में लेकर जाती है और सुंदरी वहीं सो जाती है। फिर अगले दिन सुबह,
अरे ओ महारानी, जल्दी उठ, टाइम देख क्या हुआ है, नौ बज गए हैं। अपनी सास की आवाज़ सुनकर सुंदरी एकदम से उठ जाती है। माफ़ कीजिए माँ जी, वो कल थकान की वजह से ज़्यादा देर सो गई।
हाँ हाँ ठीक है, और आज से मुझे माँ जी नहीं मैडम कह के बुलाया कर। अब जाके तैयार होकर जल्दी से चाय और नाश्ता बना दे, और कल सुबह से छः बजे उठकर घर का सारा काम कर लेना। आठ बजे तक नाश्ता तैयार हो जाना चाहिए।
जी मैडम, मैं कर लूँगी। फिर सुंदरी चाय और नाश्ता बनाने लगती है। उसके बाद घर में झाड़ू पोछा, बर्तन, कपड़े भी वही धोती थी। अपने पति को दूसरी औरत के साथ देखकर सुंदरी को बहुत बुरा लगता था, लेकिन उसके पास और कोई रास्ता नहीं था। उसका पूरा दिन घर के काम में ही निकलता था। मैडम जी, सब्जी खत्म हो गई है, आप मुझे कुछ पैसे दो, मैं बाजार से सब्जी लेकर आती हूँ।
नहीं नहीं, तू कहीं नहीं जाएगी, कहीं पैसे लेकर भाग गई तो चुपचाप जाके दूसरे काम कर, तुझे सब्जी मैं ला कर देती हूँ।
फिर शीला खुद बाजार जाकर सब्जी लेकर आती है। वो लोग सुंदरी को घर से बाहर कभी नहीं भेजते थे। बेचारी सुंदरी बस घर का कामकाज ही किया करती थी और ऊपर से सबके ताने भी सुनती थी। इधर सुंदरी के घर वाले भी उसके लिए बहुत परेशान थे। अरे बेटी, छः महीने हो गए, सुंदरी को वो लोग अभी तक लेकर क्यों नहीं आए? पता नहीं माँ जी, मुझे भी सुंदरी की बहुत फिक्र हो रही है। अभी इतना कर्जा भी हो गया है कि हाथ में पैसे ही नहीं बच रहे। इस महीने मालिक से बात करके थोड़े पैसे ले लेती हूँ, फिर हम लोग ही सुंदरी को मिलने चले जाएंगे। ठीक है बेटा। तभी वहाँ पर पायल का पति विवेक आता है। आप यहाँ क्या कर रहे हो? मुझे माफ़ कर दो पायल, माँ मुझे माफ़ कर दो। आज तक मैंने शराब के नशे में बहुत पैसे उड़ाए हैं, तुमसे और माँ से बहुत बदतमीजी की है, लेकिन पायल मैंने अब शराब छोड़ दी है। मुझे एक और चांस दे दो, मैं तुम्हारे साथ मिलकर माँ का ख्याल रखना चाहता हूँ। उसकी बातें सुनकर पायल और माँ दोनों बहुत खुश होती है। विवेक शराब छोड़कर अब नौकरी करने लगता है। दूसरी तरफ सुंदरी के ससुराल वाले एक दिन कहीं बाहर गांव चले जाते हैं। दादी, ये सब लोग कहाँ चले गए? आज तो कोई भी घर में नहीं दिख रहा। अरे बेटी, वो माता रानी के दर्शन के लिए गए हैं, अब वो कल सुबह ही आएंगे। तो एक काम कर, जल्दी से अपना सामान बांध ले और ये ले पैसे, और गांव की बस पकड़ के सीधा घर चली जा।
दादी की बातें सुनकर सुंदरी को बहुत खुशी होती है। वो अपना सामान फटाफट से बांधने लगती है।
शुक्रिया दादी, पता नहीं आप नहीं होती तो मेरा क्या होता, मैं इस जेल से कभी भाग नहीं पाती। अरे बेटी, शुक्रिया मत बोल, मुझे तो तेरे लिए बहुत दुख होता है, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, मैं तेरे लिए इतना ही कर सकती हूँ। जा, जी ले अपनी ज़िंदगी।
फिर सुंदरी अपनी गांव की बस में बैठकर अपने घर आती है। सुंदरी को देखकर उसके घर वाले बहुत खुश होती है।
बेटी सुंदरी, कहाँ थी तू इतने दिन?
शादी के बाद तो हमें भूल ही गई है तू। हाँ सुंदरी, वहाँ जाने के बाद तुमने एक फ़ोन भी नहीं किया। अपनी माँ और भाभी की एक बार भी याद नहीं आई क्या तुम्हें? और तुम अकेली क्यों आई हो? शेखर कहाँ है? वो तुम्हारा ख्याल तो रखते हैं ना? अरे ये भी क्या पूछने वाली बात है, हमारी सुंदरी का इतने अच्छे घर में रिश्ता हुआ है, ये तो वहाँ राज करती होगी। क्यों है ना बेटा? उन दोनों की बातें सुनकर सुंदरी रोने लगती है और वो उन्हें सारी हकीकत बता देती है। वो सारी बातें सुनकर पायल और उसकी माँ को भी बहुत दुख होता है। तू चिंता मत कर सुंदरी, अब तू यहाँ आ गई है ना, सब ठीक हो जाएगा। शाम को विवेक भी घर आता है। पायल उसे सारी बातें बता देती है। सुंदरी, तू चिंता मत कर, आज तक तेरे भाई की वजह से सबको बहुत दुख हुआ है। मैंने तो एक बार तेरा होने वाला रिश्ता भी तोड़ा है, लेकिन अब नहीं। अब तू घर में रहकर आराम कर और तुझे पैसों की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम तेरी शादी किसी अच्छे घर में ही करेंगे और उन लड़के वालों को भी हम सबक सिखाएंगे। फिर विवेक उन लोगों की कंप्लेंट दर्ज कराने पुलिस स्टेशन आता है। अरे आप यहाँ कैसे आना हुआ? अरे सागर, आप पुलिस में हैं? मुझे तो पता ही नहीं था। उस दिन के मेरे बर्ताव के लिए मुझे माफ़ कर दीजिए। शराब के नशे में मैंने जो मुंह में आया वो बोल दिया। आज मैं यहाँ कंप्लेंट दर्ज कराने आया हूँ। अरे कोई बात नहीं, नशे में आदमी बहक जाता है। कहिए, किसके खिलाफ कंप्लेंट दर्ज करानी है आपको? मेरी बहन सुंदरी के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। फिर विवेक सागर को सारी हकीकत बता देता है। ठीक है, मैं आपकी कंप्लेंट लिखवा लेता हूँ, लेकिन बाकी की जानकारी के लिए मुझे सुंदरी की ज़रूरत होगी, तभी हम उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं। फिर सागर सुंदरी से उनकी घर वालों की पूरी जानकारी लेकर उन्हें अरेस्ट कर देता है। सिर्फ पैसा होना काफ़ी नहीं होता, अगली बार किसी गरीब से धोखा करने से पहले सौ बार सोच लेना। इस तरह सागर सुंदरी के साथ इंसाफ करता है। शुक्रिया सागर, तुम्हारी वजह से आज मैं चैन की सांस ले पा रही हूँ। उन लोगों को सज़ा तुम्हारी ही वजह से मिली है। पता नहीं तुम्हारा एहसान मैं कैसे चुका पाऊंगी। वैसे तुम ये एहसान मुझसे शादी करके चुका सकती हो। बोलो, करोगी मुझसे शादी? सागर की बातें सुनकर सुंदरी शर्मा जाती है और जल्द ही सुंदरी और सागर की शादी हो जाती है। अब सुंदरी के पास उसका ख्याल रखने वाला पति था और उसके माता-पिता भी बड़े भले लोग थे। इस तरह सुंदरी को उसका मनपसंद जीवन साथी मिल जाता है। सोनाली एक अमीर घर की लड़की थी। उसने अपने परिवार के खिलाफ जाकर अमर नाम के एक गरीब लड़के से शादी की थी। शुरुआत के दिनों में सब अच्छा चल रहा था। अमर की माँ घर का सारा काम करती थी। सोनाली को काम करने की आदत ना होने की वजह से
उसे अमर के घर वाले कोई काम नहीं बताते थे। वो सोनाली का अपनी बेटी की तरह ख्याल रखते थे। अमर भी एक कंपनी में काम करता था। अमर, घर में बैठकर मैं बहुत बोर हो गई हूँ, चलो ना कहीं बाहर घूम के आते हैं। फिर वो दोनों बाहर घूमने चले जाते हैं। अरे वो ड्रेस देखो ना कितनी सुंदर है, मुझे वो ड्रेस दे दो ना खरीद के। फिर वो दोनों वो ड्रेस खरीदने अंदर चले जाते हैं। ड्रेस की प्राइस देखकर अमर दंग रह जाता है। बाप रे, इतने पैसों में तो मेरे घर का हफ्ते भर का राशन निकल जाएगा। इतनी कंजूसी क्यों कर रहे हो अमर, ये ड्रेस इतनी महंगी भी नहीं है, दे दो ना प्लीज। लेकिन सोनाली, अभी मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, पगार होने को भी अभी हफ्ता है, मैं उसके बाद तुम्हें ये ड्रेस खरीद के दे दूंगा। मैं इतने दिन नहीं रुक सकती और हफ्ते भर में ये ड्रेस सेल हो गई तो? नहीं नहीं, मैं ये रिस्क नहीं ले सकती, मुझे ये ड्रेस अभी चाहिए। फिर सोनाली अपने पापा को फ़ोन लगाती है। हेलो पापा, मुझे अभी आप दो हज़ार रुपये भेजो, मुझे एक ड्रेस पसंद आई है। फिर सोनाली के पापा उसे तुरंत पैसे भेज देते हैं। तुम्हें पापा से कहने की क्या ज़रूरत थी सोनाली, ये ड्रेस खरीद के तो मैं भी दे सकता था तुम्हें, बस एक हफ्ते भर की तो बात थी। अरे पापा ने पैसे दिए तो क्या हुआ, इसमें कौन सी शर्म, मेरे पापा मुझसे बहुत प्यार करते हैं, वो मेरे लिए इतना तो कर ही सकते हैं। फिर वो दोनों वो ड्रेस खरीद कर घर आते हैं। ऐसे ही कुछ दिन बीतते हैं। सोनाली हर बार कुछ ना कुछ डिमांड किया करती थी। पता नहीं मैंने तुम में ऐसा क्या देखा, इतना कंजूस भी कोई होता है क्या, जो इतनी गर्मी है और तुम एक एसी भी नहीं लगवा सकते। ऊपर से तुमने पापा से भी कहने को मना किया है, पापा तो दहेज में सब दे रहे थे, पता नहीं तुम में ऐसी कौन सी खुददारी है जो एक चीज़ भी नहीं ले सकते मेरे पापा से। बाहर इतनी गर्मी है, मेरे से तो रूम में बैठा भी नहीं जाता। मैं आज ही पापा से एसी के लिए बात करती हूँ। तुम्हें जो करना है वो करो, वैसे मेरी बात तो सुनती कहाँ हो तुम। एसी लगवाना है तो लगवा लो, लेकिन मेरी बात भी सुन लो। एसी लगवाने के बाद मैं उस कमरे में नहीं सोऊंगा। ये क्या बात हुई अमर, अगर मेरे पापा ने एसी दे भी दिया तो कौन सा आसमान टूट जाएगा? अरे वो अपनी बेटी को तो दे रहे हैं ना। मैं तुम्हारे पापा को अच्छे से जानता हूँ, वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते और मुझे नीचा दिखाने के लिए वो कोई भी मौका नहीं छोड़ते। साथ में तुम्हारा भाई, वो भी हमेशा मेरी बुराइयां करता रहता है। पता नहीं उन लोगों को अमीरी का इतना घमंड क्यों है। मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी अमर, और तुम्हें मेरे पापा और भाई को लेके कोई गलतफहमी है। मैं जा रही हूँ मेरे पापा को फ़ोन करने। लेकिन सोनाली मेरी बात तो सुनो, ऐसे हर रोज कोई ना कोई बहाना बनाकर अपने पापा से पैसे मांगना अच्छी बात नहीं है।
लेकिन सोनाली अमर की कोई बात नहीं सुनती। वो अपने पापा से कह के एक एसी मंगवाती है।
अगले दिन सुबह सोनाली की सास उसके लिए नींबू शरबत लेकर आती है।
ये लो बेटा नींबू शरबत।
अरे माँ जी, आपने तो इसमें बर्फ डाला ही नहीं, ये तो बिल्कुल भी ठंडा नहीं है।
अरे बेटी, सुबह से लाइट चली गई थी, अभी थोड़ी देर पहले ही आई है। फ्रिज में पानी भी ठंडा नहीं है और बर्फ़ भी नहीं है।
उनकी बातें सुनकर सोनाली को बहुत गुस्सा आता है।
पता नहीं कैसे फटीचर लोगों से मेरा पाला पड़ा है। जब से इस घर में शादी करके आई हूँ तब से मेरी किस्मत फूट गई है। पता नहीं मुझे इस फटीचर से प्यार कैसे हो गया।
इतना कहकर सोनाली वहां से गुस्सा होकर अपने कमरे में चली जाती है। उनकी सारी बातें अमर सुन लेता है। मुझे माफ़ कर दो माँ, मेरी ही गलती थी कि मैंने इतने अमीर लड़की से शादी की जो बड़ों की इज्जत भी नहीं कर पाती। सोनाली की तरफ से मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ।
अरे बेटा, तुम्हारी शादी को अभी दिन ही कितने हुए हैं। वो बहुत बड़े घर की लड़की है, उसे इस घर में एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा। अब वो बेचारी इतने अमीर घर से हमारे गरीब घर में आई है, इसमें उसकी क्या गलती है? उसे थोड़ा टाइम दे बेटा।
लेकिन माँ, सोनाली को मैंने शादी से पहले ही सब बोल दिया था कि मैं उसकी सारी ज़रूरतें पूरी नहीं कर पाऊंगा। मुझे पता है कि वो एक अमीर खानदान में पली बड़ी लड़की है, इसलिए मैंने सब उसे पहले ही क्लियर कर दिया था कि हमारे इस छोटे से घर में वह कैसे एडजस्ट कर पाएगी। तब उसने कहा था कि मेरा साथ हो तो उसे कुछ नहीं चाहिए, और अब उसकी डिमांड तो देखो, ये तो दिन ब दिन बदतमीज होती जा रही है माँ।
बेटा, प्यार में लोग अंधे हो जाते हैं, लेकिन शादी के बाद असली दुनिया में आते हैं। तू चिंता मत कर, सब ठीक हो जाएगा।
अमर के घर वाले सोनाली का बहुत ख्याल रखते थे। खुद की इच्छा मार के वो उसकी हर ज़रूरतें पूरा करने की कोशिश करते थे। अरे सुमन, ये देखो, मैंने बहू के लिए कुल्फी लाई है, लेकिन मुझे माफ़ कर देना, मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं ला पाया।
अरे इसमें कौन सी बड़ी बात है।
फिर सुमन सोनाली को कुल्फी देने उसके पास आती है।
अरे बेटी, ये देखो, अमर के पापा ने खास तुम्हारे लिए कुल्फी लाई है।
छी, मुझे नहीं चाहिए ये कुल्फी, पता नहीं कैसे कैसे गंदे हाथों से बनाई होगी ये कुल्फी, थोड़ा भी हाइजीनिक होगा या नहीं क्या पता, आप ही खा लो ये कुल्फी। तभी दरवाजे पे एक आदमी आता है। अरे मैडम, ठाकुर साहब ने ये एसी यहाँ पे डिलीवर करने को कहा था। अरे हाँ भैया, आओ ना, अंदर आओ।
अरे बहू, अमर तेरे लिए लोन पे एसी खरीदने वाला था, तो तूने इतनी जल्दी क्यों की?
अगर उसके भरोसे बैठी तो अगली गर्मी तक तो एसी घर में आएगा ही नहीं। लोन के पैसे भरने के लिए उतनी कमाई भी तो होनी चाहिए ना, जो आपके बेटे के पास नहीं है। जाने दो, कोई बात नहीं। अरे भैया, एसी की अच्छे से फिटिंग कर देना। एसी की फिटिंग होने के बाद सोनाली अपने पापा को फ़ोन करती है। हेलो पापा, एसी आ गया है, फिटिंग भी हो गई है। Thank you so much पापा। अरे सोनाली, ये क्या, मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं एसी लगवा दूंगा। तुम हर बार अपने पापा को मौका क्यों देती हो मुझे नीचा दिखाने का? देखो अमर, तुमने पापा को समझा ही नहीं। एक तो वो हमारी कितनी चिंता करते हैं। देखो ना, अभी एक फ़ोन कॉल पर ही घर में एसी आ गया। पता नहीं तुम्हें उनसे क्या प्रॉब्लम है। जाने दो, तुम एसी की ठंडी हवा खाओ, मैं अभी तुम्हारे लिए चाय लेकर आती हूँ। फिर रात को सोनाली अपने रूम में एसी चलाकर सो जाती है, लेकिन अमर को नींद आती ही नहीं। कैसे आती, उसकी खुददारी को चोट जो लगी थी। फिर वो अपने माता पिता के कमरे में आता है।
अरे क्या हुआ बेटा, सोया नहीं अभी तक?
नहीं माँ, पता नहीं इसकी हर एक ज़रूरत कैसे पूरी कर पाएंगे हम। अब तो उसके पापा से कह के भी उसने एसी लगवाया है। पता नहीं इस महीने का बिजली का बिल कितना आएगा। इसे तो ये भी नहीं पता कि इसके पापा पैसे को लेकर मुझे कितने ताने मारते हैं।
मैं जानती हूँ बेटा कि तू दिन रात कितनी मेहनत करके पैसे कमाता है। तू एक काम कर, मेरे गहने बेचकर सोनाली के पापा के पैसे लौटा दे।
अरे माँ, तू क्या पागल हो गई है क्या? तूने सोचा भी कैसे कि मैं तेरे गहने बेच दूंगा? तू चिंता मत कर, मैं कोई और रास्ता निकाल लूँगा।
फिर अगले दिन सुबह, अमर सुनो ना, कल मेरे भाभी का जन्मदिन है। भैया ने उनके लिए सरप्राइज बर्थडे पार्टी रखी है, हम सबको बुलाया है वहाँ।
मेरा बिल्कुल भी जाने का मन नहीं है सोनाली, तुम अकेली ही चली जाओ।
पहले तो तुम कहते थे कि पापा और भाई तुम्हारी हमेशा बुराई करते हैं, अब वो तुम्हें इतनी इज्जत देकर बुला रहे हैं और अब तुम मना कर रहे हो। बेटा अमर, अब वो इतना कह रही है तो मान जाओ ना।
वैसे भी वो हमारे समधी लगते हैं, ऐसे उन्हें मना करना अच्छा नहीं लगता बेटा। ठीक है माँ, अगर आप कहती हो तो हम ज़रूर चलेंगे।
फिर सोनाली सबके साथ मिलकर अपने पापा के घर आती है। हैप्पी बर्थडे भाभी। Thank you so much Sonali. ये देख तेरे भाई ने मुझे क्या गिफ्ट किया है, डायमंड नेकलेस। मैंने उससे बस डायमंड की अंगूठी मांगी थी, लेकिन उसने मुझे पूरा नेकलेस ही ला कर दिया। देख तेरा भाई मेरा कितना ख्याल रखता है। तेरा पति रखता है क्या तेरा इतना ख्याल? अरे हाँ भाभी, वो तो मेरा बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखते हैं।
सोनाली को अपने भाभी से जलन होने लगती है। फिर वो अपने मम्मी पापा के पास आती है।
पता नहीं ये लड़की कब सुधरेगी, इसके तो हर रोज कोई ना कोई नई नई डिमांड रहती है। इसकी डिमांड पूरी करते करते तो हम एक ना एक दिन कंगाल हो जाएंगे।
तभी वहाँ पर सोनाली आती है। क्या हुआ माँ, क्या किया भाभी ने?
अब क्या बताऊँ बेटा, शादी हमेशा बराबरी वालों में ही होनी चाहिए। एक तो हमने इतनी अमीर बहू लाकर सबसे बड़ी गलती की है, हर बार पैसों का रोब झाड़ती रहती है, घर का एक काम नहीं करती। कल तो इसने हद ही कर दी, सोहम से कहा कि अगर उसने डायमंड का नेकलेस नहीं दिया तो वो ये घर छोड़कर हमेशा के लिए मायके चली जाएगी। हर बार ऐसी धमकी देती रहती है। उसके बर्ताव के कारण तो हम तो परेशान हो गए हैं बेटा।
अपनी माँ की बातें सुनकर सोनाली को अपनी गलती का एहसास होता है। उसे पता चल जाता है कि उसने भी अनजाने में अपने भाभी जैसा ही बर्ताव किया है। पार्टी होने के बाद वो अपने घर वालों से माफ़ी मांगती है। मुझे माफ़ कर दो अमर, मैंने तुम्हारा दिल दुखाया है। आज तक तुम मेरी हर ज़रूरत का ख्याल रखते आए हो, लेकिन मैं ही तुम्हें समझ नहीं पाई। मैंने तो माँ जी और पापा जी का भी दिल दुखाया है। आप दोनों ने तो मेरी हर इच्छा पूरी करने की कोशिश की है, लेकिन मैंने ही आपसे बदतमीजी से बात करके आपका दिल दुखाया है। लेकिन अब मुझे मेरी गलती का एहसास हुआ है। हमें ये ऐसी नहीं चाहिए। आज से मैं मेरे पापा से कुछ भी लाने को नहीं कहूँगी। मुझे तुम पर पूरा भरोसा है अमर। उस दिन के बाद सोनाली अपने सास ससुर और अमर के साथ प्यार से रहने लगती है।